सबसे पहले, अगर आप लोग मेर को देख रहे हैं, कहीं से भी देख रहे हैं, तो किसी भी माध्यम्शा कर देख रहे हैं, तो मैं अपने सारी गाउं का पूरे गाउं का दिल से अभार व्यक्त करता हूं, जिस चीज के लिए मतलब जो पर हम मना नहीं सकते थे, उसको हमने ब सभी पार हमें अगर आप लोग सोच रहा है कि यह बच्चे लोग अपने क्या दे रहे हैं और लेके आए तो अगर आपको जानना है तो वीडियो में के साथ बने रहे हैं और दिखते रहे हमारे साथ यूनिक उत्राकंग हेलो हाई नमस्तियों और वेल्कम बैक टो और अनदर व्लोग मेरा नाम है मायंक नेगी और स्वागत कर तो आपका उत्राखन के इन खूब सुरत पाखड़ों से तो सबसे पहले मैं आपको हरेला पर्व की बहुत-बहुत सुब कामनाय देना चाहूंगा इसके बारे मैं बता है शुआ काल दोंगा आपको हुता है लेगे आपको पता हो गा हिनुप अन्घांग के अंसार आज हम असार महीने से और स्रावन महाने के लिए स्रावन ऊथ्ले स्रावन का मेयना का मेंधा लग लग गया रूसके लेग अर में पर्व होता है अब हम jewe tighten है हरेला परव क्यूं मनाते हैं तो से यह होता है कि जो पेट पॉदे यह जाते हैं और खेत विलकुल सुखे बढ़ जाते हैं बिना पानी तो भी खिल से जाते हैं तो इसके क्या करन उसको हरिला परुकिया जाता है, मतलब हमारे चारों और हर्याली हो और घरों में सांती हो और इसके लिए हम लोग पूजा भी करता है, तो पूजा इसलिए करता है कि सब के घर में सांती बने रहे, कहीं जगे लोग तो हर्याली मतलब जैसे आज असार का महि यह खतम होने वादागा जो भाण ओ दो यहां आए तो को यह भी माझ यह भी होता है लेकिन हम लोग पूजा करते हैं बहुत से पूजा करते हैं अभी तरियो कि नारा ने एक गाउं है तो वहाँ हरी लापर का एक बेशाम मेला लगता है तो ऐसा कुछ होता है हरेला पर में और हमारे गाउं में हरेला परो के दिन श्रम दन का पूरे पंच MICHAEL के दूरा इतना धर श्रम दान का टांड आजा अधरी तो मेरी पीछा आपको दीखिए रही होगी हुं इसको मनाते हरेला पर मैं आपको दिखाता कि हरेला पर हम लोग मनाते कैसे लेकिन मैं मना दिखा नी सकता था दिखा नी पाया क्योंकि अभी चाची की सड़नली मतलब कुछ दिनों पहले चाची की देथ हुई थी और अभी उनका श्राद भी नहीं हुआ तो हम उस सीज के लिए अभी पूजा भी कर सकते हैं और दिया वगएरा नहीं लगाते हैं वैसे स्रावन महिने में क्या होता है हम लोग क्या करते हैं जितने भी हमारे अगल बगल मंदिर हैं तो उन मंदिरों पर जाके सब लोग दिये लगाते हैं ड्यूटी होती है आज एक परिवार से एक बंदा जाएगा तो वो तो दिये लगाएगा, ऐसे करके 30 इं हैं हो जाते हैं, तो स्रावन के मेने पूरा ऐसा काम होता तो लेकिन अभी इस राद हंी हुआ है, तो हम इस काम के लिए नहीं कर सकते हैं, और पूजा भी नहीं कर सकते थी, तो इसके देख लो गाहों वाले कैसे आते हैं कैसे मतलब यह होता है दुख में भी हमारे साथ है और सुख में अभी ऐसी होता है हमारे गाहों में एकता का प्रतीक यही होता है तो तो दूब लाइन क्या बाला मा की दीदियो तो जहीं यहाँ लाइन, जो एक से तो यह साथ दोसी होता है तो यह पनी ओना दोसी दूख में उट झालारा है अई पनी ओनाठी का भी ओना है दोस्ती ख़ह है तोस्ती ख़ह है जिए झालिगी चांब भी भी खच्चार इतना प्रशाद वा आज इसमें भी है इसके अंदर भी है और इसके अंदर भी है अकुछ तो खाय भी दिया है इतना साइद हम बना भी नहीं पाते हैं एक थला यहां भी है कि अप्राइब देखो हम बोलते हैं घाव मैं ऐसा होता है अनपर लूब अब भाद लूब अब भाद लूब लोग बोलते हैं कवार है यह है लेकिन इतनी positive vibes आ रहे हैं अंदर से मतलब लोग कहां किती किती दूर से अपना काम छोड़ के आ रहे हैं और एक प्रशाद देने के लिए सही बता रहा हूं इसलिए बोलते हैं उत्राकंट तो देव भूम उत्राकंट तो है और गाउं उससे सुन्दर कि ऐसी रिवाज रिदी रिवाज ही तो बोल सकते हैं इतने अच्छे से लोग मनाते हैं अब यह सब्सक्राइब करें और हरी लापर्व कि आपको फिर से एक बार बहुत-बहुत सुख कामना है जैसे ही मेरे पीज़े हरी लिए आपकी जिन्दगी में अभी ऐसी भार आये हरी आदि आये तो आज मैं आपको पूजा तो नहीं दिखा पाए लेकिन मैं आपको पहाड़ों में जो मेरे पिछे यह फसले होगी हुई है मेरे अगल बगल कौन सी आजका सब्सक्राइब करता हूं अगर वीडियो पसंद आती किया फोले क्या गन्दा हो आपको पता है लाइक शेयर कमेंट जरूब करें है सबसे पहले मैं यहीं से स्थाट करता हूं अपने इस खेट के चेट इन बगल लगे की यह आलो काफी निकाल दी हमने यहां से इन देखें मैं आलो के साट से निखा ज़ेक उपर निकाल रखें मैं ममी नहीं देखाता हूँ एक तु निकाली देता हूँ पहाडी अलू पवर एक ही निकला और होंगे हो नहीं आफ सब्सक्रा शोख भी गई है यह कुछ पत्ते सोग गया है निकाल दिया ना पहाडी अलू के बाद यह ठामाटर कि अलवी पटवा ताइजर्व्यत विघाल्ट है ऋ मैं अरे अनु भी छूट विषिक थे ठीक द्श्च आप लाल नहीं होते हैं अई से हरि हर्यम्हाले में कहा लेकल तक यह नेकिन जितना यह ज्यादा हो रहा है उतने नुकसान भी और इनका लेको बंदर नहीं क्या पर कर दिया अब यूट रहा हों सामके तीन साड़ी तीन हो रहा है तो अभी मैं कहता सुभए मैंने आपको आलो भी दिखा लेते और मक्य की खेली दिखा दीते और आप मैं दिखांगा आपको यह कद्दू की पेल यहां तक चली यहां तक तो चली गई है अब शायद लगना स्टार्ट हो जाएंगे कुछ टाइम बाद एक मैं एक मन्त वाद दिन पर कद्दू लग जाएंगे इसाद ममी नहीं बहुत लेट बूई रहे हैं इसलिए थोड़ा सा भी छोटी है जो बड़ वोसम भी बढ़िया है यार एक्दम से पड़ गे मेरे नजर तो भी यह देखो और यह देखो फूल भी लगाए हुए ममी नहीं फूलों का इतना ज्यादा सौक है ममी को बस पीले-फीले फूल लगाए हुए ममी नहीं एक यह देखो पूरे रास्ते में जहां तक रास्ता तक पीले-फीले फूल कुछ टाइम पहले यह बहुत बड़े हो गया तो मतलब मेरे हाइट के आज़े तक ऊपर लेकिन उसके बाद थोड़ा सा यहां कंस्ट्रक्शन का काम हुआ तो फिर वो तूट गया फिर उसके बाद कहीं से लेके आए ममी फिल लगा दिया अभी वह मीतैं नाम मीपता टेकुन हो चेहर नाम मीपता बस फूल गीदा सुनदा लगर ना और वो तूरता नहीं तो यह थोड़ा और बड़ा हो जाता हूँ महां पर तूरता तुन पथ्था डाली है अभी देखो कितना बड कर दू ना थाज अब यह दिखातों में जितों में आज करको है अभी हेती आज खेती कर् अब में होती है तो यान कंदी स्टेस प्रीज में पर के खेती अभी अभी इनका में पिर गुुब्हरा एक और तो तो chips करें आ Looks हो रही हुए हैं तहलकी से ज्यादा नहीं हो यह सब इनके बीच में मक्य भी लगाएगा ही है हुए है अब थोड़ा सब विडियो को पॉस्ट करो और मेरे को चीज बताना आप लोग मंडवे के बीच में मक्य लगाने का रीजन क्या है कमेंट में जरूर बताना अब इनके बीच में मक्या लगाने का रिजन कुछ भी नहीं है वह बस इसलिए लगाते हैं मतलब जो दूर रहते हैं जो खित वहां नहीं लगाते हैं इनको यहां थोड़ा सा देख रेक हो जाती है तो मक्या इसलिए बहुत देते हैं ताकि बीच मे हो जाए अगर मंडवा नभी हो तो मक्का हो जाए तो बढ़िया रहता है और बंदरों से बचाव कर सकते हैं आसपा सब ने लगाए उदर-दर क्योंकि जहां तक हम जा सकते हैं अब दूर जाएंगे दूर वाले खेतों में जाएंगे तो वहां नहीं लागाता है अब बनाने के काम में आता है और वह इसी के बीज में जब यह मंडवा की खेती होते हैं तो उसी टाइम बो देते हैं इनको भी चला ब्लाब दूसरी खेत में सब्सक्राइब यहां जोलाई की खेती है यह यह मर्चा बोलता है और इनकी रोटिया खाई हो गया आप पर मर्चा और लाई बोलता है और यह भांग भांग का पिड़ अभी थोड़ा चोटा इसके बाद इसकी चट्टी मिलाने के जब यह बीज के धंग से गजांगे तो चट्टी मिलाने के काम में आ जाते हैं कि आज कल यहीं और खाया है कि चोलाई इन्होंने तो सारा चोलाई और भट और यह भट के बीज भी नहीं बीज में बुए हुए है मक्का नहीं बुए हुआ हुआ भांग चोलाई और भट और अब चलते हैं फिर उपर एक खेट से दूसरे के दूसरे खेट से फिर इस वाले खेट में और अब यहां पर जो लगाई हुए है यह पूरी खेटी यह मक्का है और यहां पर मिर्ची यह मिर्ची की अभी चुटी है अभी दो मैने और इसको लगाए वे इसके विए तेजी से क्रोथ होगी इसकी विए जैसे बर्साथ का टाइम स्टार्ट होगा तो बढ़ा क्यूंकि मिर्ची को बहुत पानी चीह होता है तो तेजी से होगा इसके बाटि यहां पर चली गए कफड़ी की अब जो यह लगाया वाइज सपोर्ट के लिए लगाया वाथ ताकि यह चड़े ऊपर क्योंकि बेल जो होती है बेल उपर चड़ती रहती है तो अगर जमीन पर छोड़ने तो खराब हो जाएंगे तो उपर चड़ाने के लिए इनका सबूर लेते हैं यह वाला मिर्ची का पौला जल्दी ग्रों करका देखो इस पर छोटी-छोटी मिर्च भी लगी यह पता नहीं कैसे हो गया जितनी जल्दी शायद मेर को लग रहा है पुराना होगा बच गया होगा बीच में साइट पर तो इस लिए इस पर देखो यह कितनी टमाटर के यह टमाटर के पेड़ है यह वाले और उपर यह सोया बीन राजमा की दाल अब राजमा ऐसे लगता है यह देखो इस पर लग भी गए फलियां लग गए इस पर अभी कच्छी है वो भी यह भी हो जाएंगी थोड़े कुछ टाइम बार दूटा की होते हैं यह र ऑर एक ग्रीन कवे और इनको सपोर्न की जॉर्ट होते है इसलिये इन बीच में ऐसे लगा देते हैं लगडी लगा देता है बीच में अब ये वाले खेत में देखें इसमें ये वाले जो हैं बैंगन के पेड़ है और ये मिर्ची इसमें तो बड़ी हो रहे हैं मिर्ची उधर तक पूरी मिर्ची जा रहे हैं और ये बैंगन के पेड़ काकबटा अब वह यह चाले गाओ बैंगन लेगा तो जो कि अब आस्टी अब अब आए तक से न है अच्छा यह लगी वह फ्रास बीनिंगे बीच में अब एक एक चेक करता हूं इन बीच कितने बड़े बड़े वह थे च्छोटे च्छोटे बड़े विए इन पर भी अधर लगा अधर है और फीक चले अधर लोगा लोगा अधर दादी भी ऊठ टीया हलोगा वह लोगा अधर आई कैसे हो कैसे हो आप कैसे ओ लिटा यह पुछ जी जया तरीजिए युदा पूचार थे जिए ने युदा पूचार टंवला कियां युदा अब तरीच सुआ पूचार्बर हो आप तो आज मैंने आपको दिखाया कि हमारे आसपास में कौन सी फसले हो रहे हैं कौन से सब्जी हो रहे हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कॉमेंट करें आपको पहार की चीज़े देखने को मिलती रहेंगी और आज अब तो स्रावन का महिना भी शुरू हो गया तो बरसाथ फुल एकदम ट्रेंडिंग में रहे गया पर साथ के मतलब जहां ताहां पर साथ ही वह रहे गया तो न्यूज रहेंगी पहाड में यह हुआ पहाड में बरसाते इतनी ज्यादा हो रही है तो आज तो दूप लगी हुए अब साम पर रात को देखना वहां से बादल तो देखो वहां से बादल तो इकटा होने लग गए अभी हो जाएंगे वह रात में गड़ जाएंगे वह धर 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 और व्लॉग को करते हैं यहां बस हमाप्त तो वीडियो को इस कमेंट में बताना कैसा लगा तो मिलते हैं आप से फिर नए व्लॉग में तब तक के लिए अपना ख्यार लखें जय हिन जय उत्राफन